नमस्त दोस्तों विल्कम टूदा मायूटी चैनल डायरेक्शन इड्वू तो फिस्ट फॉफ आप आएमेप के तरफ से एक रिपोर्ट आया है जिसमें भात का ग्रोथ करने की दर वो घटा कर 6.1% कर दिया गया है आने वाले करेंटेर एंट 2023 के अंदर जो कि अभी अब बरतम अबतार चार से पांच विबर्सों में भात का ग्रोथ रेट लगभव इसी क्या धारपनी चलेगा तो इस इस रिपोर्ट में जो कि भात को भी दियान रखने चाहिए ताकि अपनी अन आने वला समय में अपनी स्रिति को बेहतर कर पाएं तो चलिए इस वीडियो के मादर समझते कि भार 30 इस रिपोर्ट है क्या तो रिपोर्ट जो आपकल सब्रेमेंट है आपकल सब्रेमेंट अनि आयम इप के अंदर जो इस मतलब जितने भी मेंबर है वह वह लगभग 189 मेंबर टोटल आइड हैं आइए के अंदर काम कर रहे हैं तो उनके एक्वादिंग जो है यह हर सार जो आयम का जो आटिकल नंबर जो भूह है वह ह्डिसकन करती है ऐनिह हर सारा डिसकन को होल्ड करते हैं और इसमें जो इसका मेंबर was a लगिक हैं और लेते हैं और जैसे वह इन्फर्मेसन उनके पास जब गिन होता है तो आपता है है DAVID पहुंचते हैं रिटाना करके अप्समार करता है लेकिन दुनिया के एक रिपोर्ट जिसका नाम है एकॉनिस वर्ल्ड इकॉनुमिस आउटलूप वर्ल्ड इसकॉनिस आउटलूप जो है यह पूरी 20 विकी रिपोर्ट को जारी करता है दो काफी मोटनिस हमारी यह वर्ड को कवर करना हो जाता वह जो बाइए लिए बनाए गई है तो इसमें तो बात आएगा लेकिन जो अभी रिपोर्ट है इंडिया के परस्पेक्टिव से है किस चीज़ को भात को भी ध्यान पर कद पर बात के जो ब्रॉत को आए कि अग्याध लगतार है तो आने वाले जो स्तिती है भाद कर जो आने वाल समय है और जो गहतागर के बात की बनी रहेगी ग्रोत करने की दर है और महांगाई को कापी हद तक बाद कंट्रोल कर लेगा यह उनका कहना है रिपोर्ट के काउटिंग यह बातिक कही गई है अनिक किसी दिसकी महांगाई टू से 6% तक की रहेगे तो सबसे वेस्ट माने जाते ठीक है नहीं लेकिन अभी महांगाई 7% पर सब्सक्राइब इक्व बना है तो कहीं ना कहीं ग्रोथ थोसने तीस होनी चाहिए भात को दोड़ शब्शी सथा तक भाद का टार्गेट है 17-16 तक भाद की टेन त्रियन यह फाइब त्रियों की अच्छीव करना है तो इस तिति में इतना कम ग्रोश से थासने मूस्व के लिए भाद के लिए बढ सब्सक्राइब और यह लगतार भात कंदल महांगाई दो साल से बढ़ ही रहा है अगर दिखना चाइना में तवाही मचारी किया करान वाइरस इसका अगर इफेक्ट इंडिया इकॉनमिस पर पड़ता तो भात का जो ग्रोथ करने के दर वो काफी हद तक और प्रभावित करेंगे फिर यह और और अगर यह बात की जाए तो आने वाले उनका मानना एमेप का म ग्रोथ करने की दर है वो लगवक सिक्स परसेंटर का सब्सक्राइब आने वाले समय में उनका यह मानना है और जो कि जो अभी मतलब करेंट यह जब उनके ऑफिस्यल का दुरा बात किया गया भारत के अधिकारे भारती अधिकारे से बात कि तो उनसे पता चला कि भारत का ज दो से तीन में तभी समय है जो कि हम हम पतलब ग्रोथ करने के लिए उसमें इन्वेस्ट करेंगे ऐसा उनका मानना है एक्स्टरनल सौक्ट की बात के जाए तो इक्स्टरनल सौक्ट में अभी जिस तरह से उक्रेइन रसिया जैसे देसों पर मतलब यूद चल रहा है दोनों इसपर श्रति कि बाते हैं तो सेंक्षन अधिक हो जाने के बाद आए से रसिया का कहीं नगी इसका एफट इंडेन सोसाइटी पर मल्टीपल चैनल के मादियम से पर सकता है यो सबी मतलब कहीं न कहीं और इस्टिप्र बनेगा जिससे क्योंगा कि हमारा जो अकमडेटिस प् जौन का पोजिएसन पे हैं यह मत्ता है बहुत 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 यह आई मैं मरना है इंफ्लेशन आपके यह बात के रहे दो बहुत कि पाइंतिस बेसे पर बढ़ा करके भी बढ़ाया गया तो जिसमें वह 6.25 परसेंट हो चुकिए वी पुरेट भात का तो यह कहीं न कहीं भात के लिए चिंदने भी से के लगता रेपुरेट बढ़ा तो लोग को इंट्रेस्ट्रेस है वह अधिक मात्रम देना पड़ेगा अध लगतार जो अगस्ट 2018 अगस्ट 2018 से अंदर भात के अंदर देख़ए दो जा रहा है वह कापी मतलब मतलब इस्तिति भात के महाँगाई के लिए बताई जाए कि स्तिति खराब है महाँगाई पिर भी कोई परसेंगार 2-6% के बीच में तो बहुतर मांगाई लगतार 6% से उ इंफिलेशन जो 6.9 परसेंट में भोरा के भी चल रहा है भात कंदर करेंट 2022 तुएं ट्वंटी ट्वंटी तीरी कंदर इसका इंपेक्ट और भी डाइमेंशन में देखनों के मिलागा मिल सकते हैं फिर वहीं अगर दुट्वंटी तीरी कंदर एक यह बात सपस्टी करन के परसेंट नवंबर में तो हर समय भात करेंट अपर से ऊपर ही रहा था करेंट करेंट इक एक ट्रेट करता है कि बात एक स्पोर्ट करता जादे या इंपोर्ट करता है तो अब इससे क्या हुआ कि हमारे पात जो डॉलर एक दूसरा दिश्मादिट जाएगा अन्ही अभी ज जो हम जो फॉरेक्स डिफिसेट जो मेरा है वन पाइंट सेवन परसेंट जबी करेंट यह में चल रहा है लेकिन आने वाले समय में जो एकॉण करता है कि आप कितना एक्सपोर्ट और इंपोर्ट कर रहे हैं और अगर आउन अगर बात किया तो भात अपना सीवीड को लाउंज किया ने सेंट्रल वैक डिश्टली करेंसी कि इसमें सरकार अभी पाइलेट प्रजेक्ट के तौर पर एक नवंबर और एक दिसंबर के तौर चेक करें कि इसका कैसा इफिक्ट परता हमारे समाज है हमारे इंडिया सोसाइटी पे और इससे पहले बात ने यूपी आई को अपना क्लोबल रूप बना चुकी है जो मतलब कहीं दैसों में इसका डिमांड विचार रहे हैं तो आवेशली लोग इसमें क्यों आना चाहिए कर रहे हैं तो इसमें लोग आना मतलब कम चाहेंगे और उपर से इसका जो लाने का कौश्ट है सेंट्रल बैंक डिश्टली करेंसी काफी हाई बताई जा रही है तो यह भात को भी विचार करनी चाहिए अगर भात को इसमें अगर कुछ अच्छा कर सकता तो बाइर आनि प्राइबेट सेक्टर के अंदर क्रिप्टो करेंसी एथीरियम पर लोग ही रहेंगे पहले सो लोग इस पर बनने हुए तो लोग क्यों आना चाहेंगे सीबीडी सी के अंदर तो एक भात के लिए सोचनों योग भी सही है लेकिन इसका यह भी एक इंफेक्ट होगा कि हमारा जो साइबर सेक्राटी जैसे असुबधाएं वह कापी हाई हो जाएगी फिर इसमें इसका इंफेक्ट रिस्क होगा भारत पे भारत कैसा है इस चीज़ को लेता है अपने अब अंदर और लास्ता सब्सक्राटी किस तरह से हमारा स्थिति है अभी देखां तो कॉपरेटरिस कंपनिया जो वह लेते हों पनेंसियर सेक्टर से लेते हैं तो कहीं न कहीं उनका जो भी मतला बताया मैंने कि इंट्रेस डिट्रेट अधिक देना पड़ है क्योंकि हमारे पूर्ट लगतार करने कि दर वो कही ने कहीं धिक हो जाएगा तो यह कंपनी साहथ इनको ब्यास देने में चुक जागी तो इससे यह भी फेल ओ जाएगी तो दूनों कि लिए इस इस्टिश निपकल्ट होटे जो होते जा रहा है यह पारिली लाश्ट में करने यह करता है कि जिस तरह से भी दुनिया के अंदर एकॉनमिस को ले करके अर्स एंटिनिटी जैसे चीज बाहर आउट लुक देखा जा रहा है और काफी हाई रिस्क है ग्रोथ करने के दर भात को घटा कर काफी हद तक कम मतलब हो चुका है तो यह बात बात को सीख लेनी चाहिए कि हमें कॉनकों सीज में सही से बदलाव करना चाहिए ओवराल हम यह साथ बातों को गुवर्मेंट डिसाइड करें किस तरस होंगे तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहिन जैवात वीडियो को अच्छा लगते कमेंट जिरू करके बताई इसमें औ आने वाला जो इयर है हमारा त्वंटी ट्वंटी थीरिक अंदर इसमें यह बताया गया है इसमें यह बोलागा है कि भात करेंगी मतलब यह रिपोर्ट आज का है वह जिसमें यह बताई जारे कि भात को दुनिया का दूर्शाइट थर्ड लार्जेस एकॉनमी बनेगा और आने वाले समय में जिसमें भात का ग्रोथ होगा तो आने वाले समय में वह दूर्शाइट एकॉनमी जिड़ी पी वाला देश होंगे जहां ब्भात का ग्रोथ रेट लगवाग शिक्स पाइंट परसेंट की दर तक पहुंचने की उमीद रहेगा उस समय तक तो आप इतना ह मिलते हैं नेक्स वीडियो में जय हिन जय भारत